तो देखो अभी तक जितनी आप प्रैक्टिस कर रहे हो वो सब मैं अबाउट ब्लैंक में ही करा रहा हूँ। इसका फ़ायदा ये हो रहा है कि आप है ना हर लाइन को एक एक करके अच्छे से सीख पा रहे हो। मैं वी एस कोड में स्टार्टिंग में नहीं कराता हूँ, ये थोड़ा मेरा वे आउट है काम करने का कि अगर हम एक एक लाइन को लिखें और उसे अच्छे से अंडरस्टैंड कर लें कि सब कुछ कैसे कैसे चल रहा है, उसके बाद अगर हम वी एस कोड यूज़ करेंगे फिर हज़ारों लाइन का कोड भी लिखेंगे तो हमें सब कुछ समझ में आएगा। तो एज ए डेवलपर मुझे पता होना चाहिए कि मैं इस लाइन का मतलब क्या है। That's why we are writing everything in about blank. और अबाउट ब्लैंक पे इंटरप्रिटेशन चल रही होती है, हम एक लाइन को लिखते हैं, एंटर मारते हैं, चलाते हैं, या दो तीन चार लाइनों को भी लिखकर एक साथ चलाकर आ सकते हैं। तो बेनिफिट ये होगा हम छोटे छोटे स्निपेट्स को चला रहे हैं और स्निपेट्स को सीखते हुए जा रहे हैं। That's why we are writing everything here. और इसका एक और बेनिफिट है, हमें कुछ इंस्टॉल नहीं करना पड़ रहा अपनी मशीन में, ब्राउजर हम सबके पास है और हम सब यहाँ इंस्पेक्ट एलिमेंट करके कंसोल पे जाकर चेंजेस करके आ जाते हैं, right. Now we are jumping to the next thing, that is strings. हम स्ट्रिंग्स की बात कर रहे हैं, तो हम बात कर रहे हैं यहाँ पर नेक्स्ट डेटा टाइप की। अभी तक अगर हम यहाँ पर जाएं तो व्हाट वी एक्चुअली लर्न, हम लोगों ने अभी तक अनडिफाइंड के बारे में देखा है, तो वी लर्न अनडिफाइंड कैसे काम करता है, वी लर्न नंबर कैसे काम करता है, now we third we are learning strings कैसे काम करता है। तो स्ट्रिंग्स का मतलब है ग्रुप ऑफ कैरेक्टर्स। तो जब भी मुझे ग्रुप ऑफ कैरेक्टर्स रखने हैं मैं स्ट्रिंग यूज करके आ सकता हूँ। तो सिंटैक्स बिल्कुल वैसे ही हम लिखेंगे वेर ए और let's say I specify Amit, तो ये मेरे पास एक स्ट्रिंग बन गई है इस तरीके से। तो ट्राई करते हैं इसे, वेर ए और मैंने यहाँ पर लिखा अमित, तो मेरे पास स्ट्रिंग बना। टाइप ऑफ ए करते हैं, we are able to see that's that is a string. ये मेरे पास एक स्ट्रिंग बन गया है। अब गाइस अगर ये मेरे पास स्ट्रिंग बना है, this is I created a string, तो अब मैं इस स्ट्रिंग पे जाकर ऐसा बोलना शुरू करता हूं कि अगर मैं इस स्ट्रिंग पे इसे ऐसे भी लिखता स्टिल इट्स अ स्ट्रिंग। अगर मैं इसमें सिर्फ एक करेक्टर भी लिखता इट्स अ स्ट्रिंग, कैर नाम की चीज नहीं है यहाँ पर कुछ। और अगर मैं इसे डबल कोट्स में भी लिखता अभी भी मेरे पास ये स्ट्रिंग ही है। तो it all these cases either in double quotes either in single quotes ये स्ट्रिंग है। अगर सपोज आई विल से मैं यहाँ पर ऐसा लिखता हूँ लेट्स डू इट, तो इन डबल कोट उसके बाद एक सिंगल कोट लगाया फिर डबल कोट लगाया, इट इज स्ट्रिंग इटसेल्फ। और इसके पास इंटेलिजेंट है कि भाई ये अपने आप सिंगल कोट को टेक केयर कर लेता है without specifying any escape characters. बहुत सारे प्रोग्राम में एस्केप करेक्टर लगाकर आप इसे यूज करके आ पाते हो, स्लैशेस लगाकर, राइट। इसके साथ साथ ये बोलते हैं कि अगर आपके पास स्ट्रिंग मल्टी लाइन स्ट्रिंग है तो आप ऐसे लिख कर आ सकते हो। आप बैक टिक का साइन लगाओगे तो ये डबल कोट्स था, सिंगल कोट था, ये बैक टिक है। और बैक टिक के बाद आप जो भी यहाँ लिखते हो शिफ्ट एंटर मारते हो, तो शिफ्ट एंटर मतलब नेक्स्ट लाइन में जाना, फिर शिफ्ट एंटर डालते हो नेक्स्ट लाइन में जाना, और फिर आप यहाँ से इस बैक टिक को ऑफ कर देते हो। तो मैंने यहाँ जाकर गए इसके से बैक टिक को ऑफ कर दिया This is string, आपको क्लियरली दिखेगा यहाँ स्लैश एन लग गए हैं बीच बीच में। तो we are able to see कि यहाँ स्लैश एन आ गया है, यहाँ पर भी स्लैश एन आ गया, यहाँ भी स्लैश एन आ गया। तो न्यू लाइन कैरेक्टर्स ने यहाँ ऐड ऑन कर दिए automatically. It's a multi line string. लेकिन अगर हम जब भी ए को प्रिंट कराएंगे ना गाइस, तो it would be like slash n दिखेंगे। अगर आप चाहते हो न्यू लाइन में कन्वर्ट हो तो आपको प्रिंट कराने के लिए लिखना पड़ेगा कंसोल डॉट लॉग। तो अगर आपको स्क्रीन पे कुछ भी लॉग करना है यानी कि प्रिंट करना है तो आप यूज करो कंसोल डॉट लॉग। इस केस में जब हम कंसोल की बात करते हैं तो कंसोल यहाँ पर ऑब्जेक्ट है, तो it, it is a predefined object, और लॉग हमारे पास एक फंक्शन है और उसमें हमने ए को प्रिंट करा दिया है। और उसने क्या किया, उसने स्लैश एन हटाकर न्यू लाइन की फॉर्म में से दिखाना शुरू कर दिया। तो लर्निंग ये हुआ कि अगर मुझे यहाँ पर स्ट्रिंग बनाना है तो स्ट्रिंग बनाने के I have varieties. मैं इसे ऐसे ही बना सकता था, मैं इसे ऐसे भी बना कर सकता था कि मैं उसे सिंगल कोट्स में लिख दूं, या फिर मेरे पास एक और ऑप्शन आया कि मैंने बैकटिक का साइन लगाया, फिर मैंने मल्टीपल लाइन ऑफ स्ट्रिंग लिखा और फिर बैकटिक को ऑफ कर दिया, जिससे I am able to achieve a multi line string. मेरे पास एक मल्टी लाइन स्ट्रिंग बनकर आ गई। जब मैंने इसे बिल्ड किया, that is my single line, तो मैं इसके थ्रू सिंगल लाइन लिखकर आ पा रहा था, राइट। तो जो मल्टी लाइन का फीचर आया गाइस, ये फीचर आपके पास आया एक्मा 6 से। तो ई एस सिक्स यानी कि 2015 they provided this feature. ये फीचर तब से बिल्ड होना शुरू हुआ। तो एक्मा के अलग-अलग वर्जन आते हैं। इन, इन शॉर्ट इस एक्मा स्क्रिप्ट को ही हम ई एस भी बोलते हैं। तो एक्मा 6 में they provided this backtick sign, it's a multi line string. इसके साथ साथ एक फीचर और बिल्ड किया गया, उसे भी देखते हैं। अगर मैं लिखता हूँ वेर ए टेन, यहाँ लिखता हूँ var b equal to twenty, और मैं सपोज प्रिंट करना चाहता हूँ इस जगह, अ, ए इज और फिर प्लस ए लिखना पड़ेगा मुझे, प्लस कॉन्कैट कर देगा, स्ट्रिंग के साथ कुछ भी लगाएंगे स्ट्रिंग ही बन जाएगा। तो कॉन्कैट हुआ, फिर बी इज और फिर मैं प्लस बी लिखता हूँ, तो we are able to see A की वैल्यू भी दिखती है और बी की वैल्यू भी दिखती है। और ये आप देख ध्यान से तो डबल कोट्स में हमें दिख रहा है। लेकिन अगर मैं इसे गाइस बैक टिक में लिखता तो ये कुछ ऐसा लिखता, ए इज और dollar curly bracket A, that is important. जब मैं लिख रहा हूँ डॉलर करली ब्रैकेट, तो डॉलर करली ब्रैकेट का मतलब this is a place holder guys, ये प्लेस होल्डर है इसका। ये बिल्कुल ऐसे ऐसे फिल इन द ब्लैंक्स लिखते हो आप, जैसे फिल इन द ब्लैंक्स में आपने लिखा माय नेम इज और फिर डैश लगा दिया उसमें, तो डैश क्या है, प्लेस होल्डर है। ऐसे ही A is dollar curly bracket is basically a place holder, ये प्लेस होल्डर है और ये फीचर को हम बोलते हैं स्ट्रिंग इंटरपोलेशन। ये एक्मा 6 ऑनवर्ड आया, वो कहता है आप एक टेम्पलेट लिखो जैसे कि ए इज और उसके बाद डॉलर करली ब्रैकेट लगा दो डायनामिक वैल्यू के लिए, इस तरीके से बी इज और फिर डॉलर करली ब्रैकेट बी लगा दो, and here you go, A is 10 B is 20, ये आपको दिखना शुरू हो जाता है।
राइट। तो हमें समझ में आता है कि हम इस बैकटिक के साथ साथ में किसे यूज कर सकते हैं, डॉलर करली ब्रैकेट्स को, उसमें कोई वेरिएबल का नाम है, and we called it as a place holder, है ना। और इससे हम कौन सा फीचर अचीव करके आ पा रहे हैं, इन दोनों को मिलाकर स्ट्रिंग इंटरपोलेशन का ये फीचर हमारे पास बन जाता है। अब इसका देखो फायदा क्या है। सो तो आपका, आप किसी कंपनी के लिए अप्लाई करते हो और आपको जॉब ऑफर आता है, तो जॉब ऑफर जब आएगा तो इट इज लाइक ऑफर और बैकटिक लगा होगा वहां पर, वहां पर कुछ ऐसा लिखा होगा तो डियर, है ना, और आपका नाम, है ना, और ये नाम डायनेमिक होगा, जिस जिसको ऑफर लेटर मिलेगा उसका नाम यहाँ पर होगा। तो व्हेन आई विल से कि वेर नेम, और सपोज मैंने यहाँ लिखा टॉम, राइट, तो नेम है टॉम और मैं यहाँ पर चाहता हूँ डियर और करली ब्रैकेट नेम, ऐसा मैं लिखा, और फिर कॉमा करके मैंने मल्टी लिखने के लिए शिफ्ट एंटर प्रेस किया। तो मैं शिफ्ट एंटर करके इधर गया और यहाँ पर लिखा you you had selected for the role of, अब रोल किस रोल के लिए हुआ है वो मान लो वो भी डायनेमिक है, रोल ऑफ, और सपोज मैंने बोला एस डी, तो फॉर द रोल ऑफ, और यहाँ पर लिख दिया dollar curly bracket role, right. अब देखो आपको फील आएगा कि जब मैं इसे चलाऊंगा और यहाँ ऑफर को प्रिंट करूंगा, आपको दिखेगा डियर टॉम आ गया और you had selected for this. Suppose अगर ये नाम बदलता है और ये हो जाता है किम, ठीक है, और रोल आ जाता है इस जगह टेस्टर, सपोज ऐसा आ जाता है। और अब मैं जाकर इसको, जब मैंने ये सब लिखा तो मैं इस लाइन को, ये जो लाइन है मेरे पास, इसे मैं फिर से एग्जीक्यूट करता हूँ with this name and this thing. तो अब मैं अगर ऑफर देखूँ, we are able to see yes it is this. और अगर मैं चाहता हूँ कि स्लैश ना दिखे तो मैं कंसोल डॉट लॉग में ऑफर को डाल देता हूँ and we are able to see this thing. इसका मतलब क्या हुआ कि जितनी भी वेबसाइट्स पे जो आपके पास ईमेल्स आती हैं तो उनका एक टेम्पलेट बनता है और उस टेम्पलेट में डियर और उस बंदे का नाम लिखा होता है, या योर बिल इज दिस, जैसे एयरटेल का बिल आया तो ऐसे आता है कि आपका बिल आया, या आपका ऑर्डर नंबर ये था, पिज़्ज़ा आया तो ये ऑर्डर नंबर था, या अमेजॉन से कुछ आया तो आपका ये ऑर्डर नंबर था, इस डिलीवरी एड्रेस पे आ रहा है, ये सब डायनेमिक है। तो उसकी, उसका आंसर है कि हम क्या करते हैं, हम एक टेम्पलेट बनाते हैं। तो डियर करके जो लिखा या, या you had selected for this role, ये टेम्पलेट था और उसके अंदर प्लेस होल्डर डालते हैं जो डायनेमिक आने वाली है। तो this is a use case, जब हम स्ट्रिंग यूज करते हैं स्ट्रिंग के साथ ये प्लेस होल्डर्स यूज करके आ सकते हैं।